बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा, इससे मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सकेगी। आज थोड़ी सी अलग वीडियो मैंने अपलोड की है। इसमें मैंने nikkahdupatta बना रही हूँ, nikkahpen बना रही हूँ। जिस तरह से आजकल वेडिंग सीज़न है तो मैंने यही सोचा कि इसके मुताबिक कुछ काम किया जाए। ये मैंने दुपट्टा ले लिया है टिश्यू का, और ऑर्गेन्जा का भी ले सकते हैं आप। ये मैंने रेड कलर का दुपट्टा लिया, कुछ मिरर लिया मैंने और फैब्रिक ग्लू लिया मैंने और फ्यूजिंग ली है मैंने। जामावार का कपड़ा गोल्डन कलर में ले लिया है। ये गोल्डन लेस है, मैंने दो कलर की, दो तरह की ली हैं, एक पतली लेस है, एक किरण वाली लेस है। मुझे बड़ी जो किरण की लेस होती है वो नहीं मिली थी तो मैंने छोटी ही यूज़ कर ली है। बाकी चौक है, स्केल है और कट करने के लिए हमने सीज़र ली है। और ये दुपट्टा तो आप देख लीजिए, बड़ा प्यारा सा दुपट्टा ये बन गया था। तो मैंने यही सोचा कि ज़रूर ही हमने शेयर करना है। एक इजी सी बताऊं सबको कि किस तरह से आसानी से हम घर पे रहते हुए दुपट्टा बना सकते हैं, क्योंकि ये आपको तो भी पता ही होगा कितना कॉस्टली मिल रहा है आजकल। ये देखिए, मैंने पहले कपड़ा फ्यूजिंग जो उस पर लगा ली थी, कपड़े के ऊपर इस तरीके से प्रेस करके चिपका लिया था मैंने। फिर इसको देखिए मैंने quboolhai पेंसिल से लिख रही हूँ। पेंसिल से लिखकर इसको फिर हम कट करेंगे और पेन से नहीं लिखना हमने, क्योंकि कभी गलत भी हो सकता है तो हम इससे फिर रेस कर सकते हैं, साफ़ भी कर सकते हैं। पेंसिल का इजीली सही साफ़ हो जाता है, इसलिए वैसे तो शुक्र है मुझसे गलत नहीं हुआ बिल्कुल भी, मैंने पहली दफ़ा में ही सही लिख लिया था। आप लोग भी इसी तरह लिख लेंगे क्योंकि इजी सी चीज़ है ये, इतनी मुश्किल चीज़ है नहीं ये। आपने इस तरह से कट कर लेना है जिस तरह से मैं बना रही हूँ, देखना है आपने। इसको मैंने फिर ग्लू की मदद से लगाऊंगी दुपट्टे के ऊपर। आप जैसे हम वो जो एम्ब्रॉयडरी करने वाले होते हैं बाज़ार में, मोटिव वगैरह हम लगवाते हैं उनसे जाकर गले पर बंच या कोई चीज़, तो फिर वो एम्ब्रॉयडरी करके देते हैं, आप उससे भी करवा सकते हैं। मुझे थोड़ा सा जल्दी थी तो मैंने बस ऐसे ही इसको ग्लू से लगा लिया था, फैब्रिक ग्लू से, और मैं करवा लूँगी वैसे उसको जाकर एम्ब्रॉयडरी वाले से। और ये देखिए मैंने लेस लगा ली थी, अभी मैं साइड पे पतली लेस लगा रही हूँ और पीछे भी लगाऊंगी पतली लेस बिल्कुल दोनों साइड पर और पिछली तरफ। और सामने मैंने किरण लेस लगाई है, गोल्डन कलर में मैंने लेस से ले ली थी।
काफ़ी सस्ता सा बन गया था घर में ये, हल्के उसमें रेट में हमने इजीली बना लिया, नहीं तो आपको तो मालूम ही होगा आजकल फैशन में है ये काफ़ी और बहुत ही हाई रेट में यानी कि मिल रहा है, कॉस्टली है काफ़ी। तो ये तो मुझे उससे भी हाफ़ प्राइस में पड़ा होगा या उससे भी कम में। ये देखिए मैंने लेस जो बच गई थी दोबारा से लगा ली, उसको एक और साइड करके लगा ली थी। और ये अब मैं मिरर्स जो थे वो लगा रही हूँ। आपके पास अगर जो गोल्डन सितारे होते हैं वो भी आप लगा सकते हैं या नग हों तो आप वो भी लगा सकते हैं। मिरर मेरे पास पड़े हुए होते हैं बहुत सारे, तो मैं वही जगह जगह जहाँ ज़रूरत आई लगा लेती हूँ उसको। अब ये मैं बीच में दुपट्टे का मैंने पहले बीच का सेंटर पॉइंट ले लिया था, फिर उसके बाद अब मैं निशान लगा रही हूँ। दोनों साइड बराबर का रख के हमने नाइन इंच पे मैंने निशान लगा लिया है। और अब ये मैं इससे लगा दूँगी ग्लू से। जो लाइन मैंने डाली थी उसके ऊपर मैंने कबूल है लिख के ये स्टिक कर रही हूँ। बहुत ही प्यारा सा लग रहा था दुपट्टा रेडी होने के बाद। ये इनके जैसे मैं आपको कह रही थी अभी आप किनारे बनवा भी सकते हैं एम्ब्रॉयडरी वाले से, कोई हंड्रेड रुपीज़ वो लेगा जो बना देगा। ये देखिए मैंने ये वो जो होते हैं स्क्यूअर्स होते हैं जो वो लेकर मैंने उस पर रेड पेपर से कबूल है लिखकर वो भी चिपका दिया था, यानी कि ग्लू से लगा लिया था। ये देखिए इस तरह से मैं बता रही हूँ कि आपको ऐसे आप लगा सकते हैं। टेबल पे रखने के लिए हम ये चीज़ें बना रहे हैं। अब जी आती है पेन की बारी। दो तीन चीज़ें हैं इसलिए थोड़ा सा वीडियो लंबी हो गई है, तो आपने एंड तक देखनी है बिल्कुल अच्छे से, आपको फिर आइडिया मिल जाएगा। ये मेरे पास बटन पुराना रखा हुआ था, मोर पंख था मेरे पास, वो मैंने उसमें लगा कर ग्लू से स्टिक कर दिया था उसको। बटन में आप कोई भी बटन ले सकते हैं, नहीं तो आप रिबन का बो जैसा होता है वो बना सकते हैं, उस पर कोई मिरर लगा लें या कोई भी चीज़ आप लगा सकते हैं जो आपके पास हो। अक्सर बच्चों के क्लिप्स के भी जो कुछ चीज़ें होती हैं हमारे पास पड़े हुए होते हैं, फ्लावर या कोई चीज़। ये देखिए अब मैंने ग्लू से लगाना शुरू किया है। ये पतला सा लेस था, बहुत हल्की लेस थी बिल्कुल। ये पेन भी बिल्कुल मोटा नहीं हुआ इसके लगाने से, बहुत ही अच्छा सा ही था, सॉफ्ट टच था बिल्कुल पेन। अब जैसे हम साइन करने में कर इजीली कर सकते हैं इससे साइन। ये जैसे मोटे मोटे पेन हो तो थोड़ा पकड़ना हमें दुश्वारी होती है। ये देखिए इस तरह से बीच में रखकर मैं ये इसको पूरा रैप कर दूंगी।
बहुत ही प्यारा सा पेन बन गया था। बस थोड़ी सी हमारी कोशिश होती है, इससे बच्चे खुश हो जाते हैं, जिनका निकाह हो या कुछ हो तो खुश हो जाते हैं लड़कियाँ या लड़के का हो तो भी। बस मकसद यही है सिर्फ कि बच्चे अपनी खुशियाँ पूरी कर सकें और कम बजट में भी रहते हुए किस तरह से कर सकते हैं, वही है मेरा बताने का मकसद। मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो आपने शेयर ज़रूर करनी है और हाँ, इंस्टा पे भी मुझे फॉलो करिए और फेसबुक पे मेरा पेज लाइक करें। ये यहाँ पे मैं इसको फिर चिपका दूँगी ग्लू से और कट कर लूँगी यहाँ से। अब एक पेन का ही मैंने बाहर रेट पता किया तो टू हंड्रेड बता रहा था, कोई थ्री हंड्रेड, कोई टू हंड्रेड। फिर मैंने यही बना लिया घर में। इजीली तो बना सकते हैं हम। कौन सी मैंने देखा उसमें क्या लगा हुआ था, यही मोर पंख लगा हुआ था, लेस लगी हुई थी और ऐसे ही फ्लावर लगा हुआ था इसकी जगह। अब ये देखिए मैंने एक टोकरी ले ली है जिसके अंदर मैंने पेटल्स डाल दिए हैं, रोज़ पेटल जो होते हैं, और ये एक थर्मोकोल लेकर मैंने उसका पीस उसमें मैंने ये जो लगा लिए कबूल है जो लिख के मैंने रखा था। कैंडल जला ली मैंने छोटी सी, ब्राइड एंड ग्रूम मैंने लिख लिया एक कार्ड पेपर पे। मतलब ये है कि मैंने किससे लिखा था, ये हाइलाइटर से लिखा था और पेन रखने की टोकरी बना दी थी मैंने, उसी के अंदर पेन भी रखा जा रहा है। आप और भी चीज़ें जैसे फिंगर रिंग हो या कुछ देनी हो आपने वो भी रख सकते हैं। ये देखिए टेबल पे मैंने डाल दिया था रेड कलर का नेट, वो भी इजीली मिल जाता है हमें, काफ़ी सस्ते में पड़ता है नेट तो बिल्कुल। वो हमने बिछा दिया, उसके ऊपर हमने देखिए हार्ट बना दिया था एक तरफ पेटल्स से, और ये हमने टोकरी सी बना दी थी और कबूल है लिखा हुआ nikkahdupatta रख दिया हमने एक साइड पे, और स्ट्रिंग लाइट्स चला दी थी हमने। आप इस पे जैसे मिठाई या केक वगैरह भी आप रख सकते हैं टेबल पर इसी पे। घर में बस सब रहते हुए इसी तरह से सिंपल सा हम कर सकते हैं घर में जो अरेंजमेंट हम कर रहे हों। तो मैंने इस तरह से निकाह की सेटिंग भी जैसे रूम सेट जो किया है वो भी वीडियो बनाई हुई है मैंने, वो भी लोड करूँगी। ये देखिए पेन हाथ में पकड़ के बता रहे हैं कि इतना ज़्यादा वो नहीं हुआ, ये थिक नहीं हुआ, ये बिल्कुल सही था, जैसे पेन होते हैं आम से वैसा ही था। आपने अगर कुछ और पूछना हो तो मुझसे तो ज़रूर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, तो फिर मैं और बनाने की वो करूँगी। अब ये देखिए दुपट्टा कितना प्यारा सा लग रहा है। बस अब आपने मुझे दुआओं में याद रखना है। ओके, अल्लाह हाफिज़, thank.